क्षेत्र में लगाए जा रहे बिजली के स्मार्ट मीटरों क्षेत्र में लगाए जा रहे बिजली के स्मार्ट मीटरों को लेकर आज फरीदाबाद के सेक्टर तेईस बिजली कार्यालय पर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया। इतना ही नहीं, इस बीच कार्यकर्ताओं ने बिजली मंत्री रणजीत चौटाला का पुतला भी फूंका और बीजेपी सरकार के मुर्दाबाद के नारे लगाए। वहीं मीडिया से बातचीत करते हुए आप पार्टी के कार्यकर्ताओं ने बताया कि स्मार्ट मीटर के नाम पर लोगों को ठगने का काम हरियाणा का बिजली विभाग कर रहा है। साथ ही अनरीजनेबल चार्ज भी कहीं ना कहीं लोगों की जेब काटने के लिए लगाए जा रहे हैं। ऐसे में सरकार को हम चेतना चाहते हैं कि यदि सरकार में इस पर अंकुश नहीं लगाया तो फरीदाबाद की जनता आने वाले दिनों में सड़क पर उतरकर इसका विरोध करेगी।
अनाप शनाप बिल आते हैं। जो ये स्मार्ट मीटर लगाए इन्होंने, इनमें नॉन एनर्जी चार्ज के नाम पर हर गरीब परिवार के बिल में हज़ार पंद्रह सौ रुपये लिख के आते हैं, जो गलत है, जो किसी खाते में नहीं है। आम आदमी पार्टी इसका विरोध करती है और हम ये मांग करते हैं कि दिल्ली और पंजाब की तर्ज पर हमें चौबीस घंटा बिजली चाहिए और फ्री चाहिए।
एक तरफ तो हमारी पार्टी कहीं ना कहीं कर लोगों को मुफ्त बिजली देने की बात कर रही है और सामने हरियाणा के अंदर जो वर्तमान की सरकार है ये लोगों की जेब काटने लगी है। हर महीने अब नॉन एनर्जी के नाम पर हजार हजार डेढ़ हजार दो हजार रुपये उनके बिल में जोड़ के भेज रही है। स्मार्ट मीटर किसी से पूछे बगैर जाकर के खंभे पे बदल आते हैं उनकी मर्जी के गलत। तो इस तरह की जो पॉलिसी है इसके खिलाफ हमारी पार्टी के लोगों ने आज यहाँ।
ज्ञापन देते समय अगर देखा जाए तो किसी भी प्रकार का कोई आश्वासन नहीं दिया गया और जिस तरीके से देखा जाए कि जो हमारी जिले के जो मुख्य कार्यकर्ता और पदाधिकारी हैं यहाँ पर आए और एस सी साहब से मिले, तो अगर आज आश्वासन के तौर पे देखा जाए तो किसी भी प्रकार का कोई आश्वासन नहीं दिया गया। लेकिन हमारे कार्यकर्ता और पदाधिकारियों द्वारा जरूर ये एस सी साहब को कहा गया है कि ये ज्ञापन जो है माननीय रणजीत चौटाला जी जो मुख्य जो बिजली मंत्री हैं और माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर जी के पास पहुंचना चाहिए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो आने वाले समय में जो मुख्य चौराहे जो माने जाते हैं बी के चौक और नीलम चौक, उसको जाम किया जाएगा और जनता रोड पर उतर करके अपना जो विरोध प्रदर्शन है वो दर्ज करने का काम करेगी।
वहीं आप पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा ज्ञापन सौंप जाने के बाद बिजली विभाग के एस सी नरेश कक्कड़ ने बताया कि सरकार की नई नीति के चलते मुफ्त में स्मार्ट मीटर लगाए जा रहे हैं और कोई भी अनरीजनेबल चार्ज नहीं लगाया जा रहा है। ऐसे में जो ज्ञापन आप पार्टी के कार्यकर्ताओं ने दिया है उसे आगे सरकार को भेज दिया जाएगा।
ये actually basically A C D charges, हम सिक्योरिटी चार्जेस लेते हैं, A C D charges, non energy charges कर रहे हैं जिसको ये ये कंजम्पशन बेसिस पे है। यदि आपकी कंजम्पशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है तो हम उसकी एवरेज निकालते हैं पूरे साल की, और जो जितनी सिक्योरिटी हमने जमा करा रखी है उसका डिफरेंस है वो ले लेते हैं। यदि कम हो गया तो कम कर देते हैं, यदि बढ़ गई है और ज़्यादा लेते हैं तो उस पार्ट का हम इंटरेस्ट देते हैं।
तो ये तो सिक्योरिटी तो रखेंगे, कल आपको बिल नहीं भरोगे, चले गए तो पैसा कहाँ से लाएंगे?
ऐसे साहब और भी कई आरोप लगाए हैं। आरोप ये भी है कि जो बिजली के कर्मचारी हैं वो किसी के घर में बगैर अनुमति के घुस जाते हैं, महिलाओं को परेशानी होती है।
ऐसा कोई कोई परेशानी नहीं है। जिसके घर चोरी पकड़ी जाती है एक ही इल्जाम लगाते हैं वो सिर्फ कि जी महिला घर में थी जी, चोरी कर रहे होते हैं।
हम्म
महीने में हम तीन करोड़ की चोरी पकड़ रहे हैं, जहां जहां चोरी है उसी जगह जाते हैं।
हम्म
ये स्मार्ट मीटर है जी, उससे बहुत अच्छे मीटर है ये।
ये बिजली विभाग। हम्म जी हम्म
इसके अंदर क्या है, प्रीपेड भी कर सकते हो, पोस्ट पेड भी कर सकते हो, एक्यूरेट बिलिंग आएगी।
अच्छा, तो इसका मतलब जो पहले मीटर लग रहे हैं उनमें दिक्कत है?
दूसरा हमें जरूरत नहीं है, नहीं दिक्कत नहीं है, ये उसका एडवांस वर्जन आया है।
अच्छा। हम्म
आपके हर चीज़ के मॉडल चेंज होते रहते हैं, तो ये एडवांस वर्जन है उसका, इसका आगे बेनिफिट ही मिलेगा।
हम्म
कोई जो ये कहते थे रीडर गलत बिल ले गए, ऑटोमेटिक बिलिंग आ जाए, ऑटोमेटिक इसमें बिल बन के आ जाएगा।
हम्म
ये मीटर हमारा अधिकार है, हमें कौन सा लगाना, हम फ्री ऑफ कॉस्ट लगा रहे हैं, किसी पैसा नहीं ले रहे इसका।
हम्म नहीं, ये जो कह रहे हैं कि भाई उसका चार्जेबल भी ले रहे हैं, क्या क्या ले रहे हैं?
ना नो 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 कोई चार्ज नहीं, झूठ बोल रहे हैं।
अच्छा, तो जो मांग जो मांग रखी गई है उस मांग पर आप मांग पत्र पर क्या कुछ जो है वो आगे संज्ञान ले?
किसी मीटर का लगाने का फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं। मांग पत्र पे तो मैं फॉरवर्ड कर दूंगा आगे, तो सरकार का काम है, ए सी डी लेना नहीं नहीं लेना, ठीक है ना। ये ये सरकार नहीं, ये एच ई आर सी की रूलिंग है, हरियाणा रेगुलेटरी कमीशन डिसाइड किया, सरकार ने भी डिसाइड नहीं किया।
अच्छा अच्छा अच्छा,
सेफ्टी करनी है हमें अपनी।
ठीक है।